हेलो वाई स्वागत है आपका मेरी यूट्यूब चैनल हेल्थ एंड सेथ केर पर कैसे आप सब आज़र करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे स्वस्थ होंगे मस्थ होंगे आज में अपनी नई सीरीज में आपके लिए लाई हूँ सहजन यानी ड्रम इस्टिक के कुछ और शदिये गुड़ ये सबजी मिंदर साथ खजाना है इसमें बिटमिन सी, पुटेशियम, बिटमिन ए, बीटा केरोटेन, कैल्शियम, आयरन सभी ये सब भरपूर मात्रा में पाय जाते हैं ये एक बहुत अच्छा एंटियोक्सिडेंट का सोर्स है क्योंकि इसमें फाइवर बहुत अच्छी मात्रा में पाय जाता है इसलिए जो लोग भी हार्ट पेसेंट हैं इनको कॉंस्टिपेशन रहता है अत्पा कोलेश्टोल संबंदी समस्या है उन सभी के लिए मुन का एक रामबाण है इसके नियमित सेवन से ये तीनों ही परिशानिया दूर होती है ये हमारे बलड सुगर को भी कंट्रोल रगता ह आता जिन भी लोगों को डायबेटीस की प्रॉपलम है उनको नियमित रूप से सहजन की फलियों का सेवन करना चाहिए ये हमारी सरी में एंटी एजिंग एजिंट का भी काम करता है इसके नियमित सेवन से इसकिन यंग बनी रहती है जिन लोगों को भी पाचन संबंदी समस से आये हैं उन लोगों को प्रते दिन सहजन की फलियों को पानी में उबाल कर दिया जाना चाहिए ऐसा नियमित रूप से करने से पेट से संबंदे ज्यादा तर विकार दूर हो जाते हैं यह एंटी पंगल और एंटी बैक्किरियल भी होता है अगर जिनके भी ब्लड में य क्यों कि इसमें आयरें मरभूर में पाया जाता है इसलिए सेidents सेवलसी अणीयमिया की सब्स्या हो जाती है सहजन हमारी हड़ियों के लिए भी एक बहुत अच्छा सोर्स है कैल्शियम का क्योंकि इसमें कैल्शियम मरभूर मात्राइं प्राजर्ट है इसके सेवल से हड़ियों की कमजोरी दूर होती है यह पोटेशियम का बहुत अच्छा सोर्स है इसलिए हमारे हार्ट के लिए बहुत अच्छा काम करता है जिन में लोगों को हार्ट समन्दी कोई सबस्या है उन सभी को इसका सेवन नियमे दूप से करना चाहिए तो ये थे सहजन की कुछ और सधी गुण इसकी अपने हमें प्रयोग से हम अपनी स्वास को और भी बहतर बना सकते हैं दोस्तों अगर आपको मेरे ये वीडियो पसंद आया हूँ तो इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें जिस से जज़्यादा से ज़्यादा लोग इसका लाप ले सकें आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और ये वीडियो देखने के लिए आगे बहुत बहुत धन्यवाद तो मिलते हैं अगे नए वीडियो में जल्दी है